Hello children, welcome to Tiwari Academy. आज हम chapter 9 Life in Deserts के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे डेजर्ट्स क्या होता है। डेजर्ट का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में कुछ ऐसी पिक्चर आ जाती है, ढेर सारी रेत होगी, कैमल्स होंगे, सूखा सूखा होगा, कहीं पे कोई वेजिटेशन नहीं होगी। लेकिन ये धारणा, हमारा ये परसेप्शन बिल्कुल रॉन्ग है। डेजर्ट्स ऐसे भी हो सकते हैं, राइट? ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें इस chapter में हम जानेंगे। इस chapter में हम सबसे पहले जानेंगे कि डेजर्ट्स क्या होता है, डिफरेंट टाइप ऑफ डेजर्ट क्या होता है। फिर हम वर्ल्ड, वैसे तो वर्ल्ड में बहुत सारे डेजर्ट्स हैं, लेकिन एक हॉट डेजर्ट और एक cold डेजर्ट की केस स्टडीज़ करेंगे। हॉट डेजर्ट में हम सहारा डेजर्ट की केस स्टडीज़ करेंगे और cold डेजर्ट में हम लेह लद्दाख के डेजर्ट की केस स्टडीज़ करेंगे। फिर हम इस chapter का क्विक रिकैप करेंगे। तो आइए आज की इस वीडियो को डिटेल में स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस chapter में हम जानेंगे डेजर्ट्स क्या होते हैं। Desert is an arid. Arid का मतलब होता है ड्राई एरिया, मतलब जहाँ पे बारिश बहुत कम होती हो। कैरेक्टराइज्ड बाय एक्सट्रीमली हाई और लो टेम्परेचर, राइट? डेजर्ट्स में एक्सट्रीम टेम्परेचर्स होते हैं, ये एक्सट्रीमली हाई भी हो सकते हैं, एक्सट्रीमली लो भी हो सकते हैं, और यहाँ की वेजिटेशन हमेशा स्कार्स रहेगी। स्कार्स मतलब बहुत कम रहेगी, दूर दूर पे कहीं इक्का दुक्का पेड़ पौधा हमें दिखेगा, राइट? तो हमारी धारणा वो कैमल्स और वो कैमल्स, वो सूखे सूखे पेड़ और ऐसा ही सैंड ड्यून्स, ये डेजर्ट का एक पार्ट हो सकती है, लेकिन नॉट इंटायरली डेजर्ट। इस chapter में हम सबसे पहले डेजर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। हमने जाना डेजर्ट एक एरिड मतलब कि ड्राई रीजन होता है, जो कि क्लाइमेट में एक्सट्रीमली कोल्ड भी हो सकता है या एक्सट्रीमली हॉट भी हो सकता है। और इसके अलावा हमने जाना कि यहाँ की वेजिटेशन कंपलसरीली स्कार्स होगी। स्कार्स होगी मतलब बहुत कम होगी। लेकिन chapter 5 में हमने वाटर के बारे में पढ़ा था और हमने जाना था कि कैसे प्लांट्स, एनिमल्स और हम सभी पीपल के लिए पानी एक इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। अब ये सोचो कि अगर हमें पीने के लिए ही पानी ना मिले तो हमारी लाइफ कितनी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाए। हम ग्रासेस को कैसे पानी देंगे और केटल को क्या पिलाएंगे और हम क्रॉप्स भी कैसे ग्रो करेंगे। मतलब हमारी लाइफ बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगी ऐसे एरियाज़ में। But don't worry, there are some people in the world जिन्होंने ऐसी भी हार्श एक्सट्रीम क्लाइमेट और टेम्परेचर्स को फाइट करके, कोप अप करके वहाँ पे रहना सीख लिया है। अब इसके बाद हम बात करें डेजर्ट्स की, तो डेजर्ट्स जो हैं इतने ज़्यादा एक्सट्रीम टेम्परेचर्स के होते हैं कि ये दिन में एज हॉट एज फायर हो सकते हैं और ठंडे desert as cold as ice हो सकते हैं। इसका मतलब चाहे गर्म हो चाहे ठंडे हो, ये हमेशा एक्सट्रीम होते हैं टेम्परेचर्स में।
हॉट में हो सकता है दिन में 50 60 डिग्री सेल्सियस हो और कोल्ड में हो सकता है minus twenty, twenty five, thirty degree Celsius हो, ज़ीरो डिग्री पे तो बर्फ़ बन जाती है, पानी भी बर्फ़ बन जाता है। और यहाँ पे minus twenty, twenty five degree Celsius, मतलब life is very difficult in these areas. अब ये डेजर्ट्स की बात करें तो ये डेजर्ट्स वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट हिस्सों में फैले हुए हैं। अब ये डेजर्ट्स जो हैं सभी की एक कॉमन फीचर है कि यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा लो होती है, स्कैंटी वेजिटेशन है और एक्सट्रीम टेम्परेचर है। अब एक्सट्रीम वो हॉट और कोल्ड दोनों के टर्म्स में हो सकता है। जहाँ पे एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर है वो हॉट डेजर्ट्स बन जाते हैं और जहाँ पे एक्सट्रीमली कोल्ड टेम्परेचर है वो cold deserts बन जाते हैं, राइट right? अब depending on the temperature deserts can be of two types, hot और cold deserts. The people inhabitant these lands wherever uh, little water is available to practice agriculture. अब लोग इन डेजर्ट्स में छोटी मोटी उन जगहों पे जाकर रहने लग जाते हैं जहाँ पे उन्हें थोड़ा बहुत भी पानी दिखता है, राइट right? हम सबसे पहले देखेंगे वर्ल्ड में डेजर्ट्स कहाँ कहाँ पे हैं। वर्ल्ड में डेजर्ट्स की बात करें तो डेजर्ट दो तरह के हो सकते हैं, हॉट एंड कोल्ड, और कुछ जो कि कोस्ट लाइन पर सिचुएटेड होते हैं, जो कि जिन्हें हम कोस्टल डेजर्ट्स भी कहते हैं। हम सबसे पहले cold deserts की बात करें तो ये आर्टिक डेजर्ट, राइट, जो कि नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में है। फिर इसके बाद हम cold डेजर्ट की बात करें तो गोबी डेजर्ट जो कि चाइना में है, एंटार्क्टिक डेजर्ट, राइट, जो एंटार्क्टिका में है, पेटागोनियन डेजर्ट, ऐसे ही बहुत सारे जैसे ग्रीनलैंड में भी cold डेजर्ट है, राइट। तो ये सारे cold deserts हैं, मतलब यहाँ का टेम्परेचर एक्सट्रीमली लो होगा, इतना ज़्यादा ठंडा होगा कि यहाँ पानी भी नहीं, सिर्फ बर्फ़ ही होती होगी, राइट। अब बात करें हॉट डेजर्ट्स की तो ऐसे ही हॉट डेजर्ट भी वर्ल्ड में कई जगह पे हैं, जैसे सहारा जो कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट है, फिर कालाहारी डेजर्ट जो कि अफ्रीका में है, फिर हम बात करें थार डेजर्ट जो कि इंडिया में है, फिर हम बात करेंगे अरेबियन डेजर्ट की जो कि अरेबिया में है, और इसके अलावा हम बात करें ऑस्ट्रेलिया के डेजर्ट की, तो ऐसे ही वर्ल्ड के बहुत सारे हिस्सों में डिफरेंट टाइप ऑफ डेजर्ट्स पाए जाते हैं। लेकिन कुछ डेजर्ट्स बड़े ही यूनिक होते हैं कि वो कोस्टल एरियाज़ में होते हैं, मतलब समुंदर के बिल्कुल बाजू में होते हैं। तो ऐसा ही एक डेजर्ट है एटाकामा और नमीब। एटाकामा वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा ड्राइएस्ट डेजर्ट है, ड्राइएस्ट मतलब सबसे ज़्यादा सूखा हुआ डेजर्ट है। और नमीब, नमीब जो कि अफ्रीका का ही एक डेजर्ट है, ये समुंदर के तट के पास है। बड़ी हैरानी की बात है, बट फिर भी डेजर्ट है। और बात करें सहारा डेजर्ट की तो सहारा वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट, सबसे हॉटेस्ट और सबसे ओल्डेस्ट डेजर्ट भी है, राइट। आइए इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। चिल्ड्रन, हमने डिफरेंट डेजर्ट्स अभी अभी देखा कि वर्ल्ड के अलग अलग कोनों में अलग अलग डेजर्ट्स सिचुएटेड है। अब सबसे पहले हम बात करेंगे एक हॉट डेजर्ट की, सहारा डेजर्ट की, जो कि अफ्रीका के नॉर्दर्न हिस्से में सिचुएटेड है। ये बहुत सारी कंट्रीज़ जैसे कि Algeria, Libya, Egypt, Sudan, Chad, Niger, Mali, Mauritania, Western Sahara, Morocco आदि को कवर करता है, राइट। ये वर्ल्ड का सबसे पुराना, सबसे बड़ा और सबसे हॉटेस्ट डेजर्ट है, राइट, सहारा डेजर्ट। हम बात करें सहारा डेजर्ट की तो सहारा डेजर्ट वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट एरिया डेजर्ट है एरिया वाइज, और ये करीब 8.54 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया कवर करता है, जबकि इंडिया का एरिया सिर्फ 3.2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स है। इसका मतलब है सहारा डेजर्ट इंडिया से भी कई गुना बड़ा है। सहारा डेजर्ट बहुत सारी कंट्रीज़, करीब 11 कंट्रीज़ जैसे कि Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan को टच करता है। और इसके बाद हमने बात की थी कि डेजर्ट का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में वो ऊँटों की पिक्चर्स आ जाती है और ड्राई सैंड का ख्याल आ जाता है दिमाग में। तो बिल्कुल सहारा एक ऐसा ही हॉट डेजर्ट है, राइट, जहाँ पे बहुत सारी रेत है, बहुत सारे कैमल्स हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर डेजर्ट ऐसा ही हो। कुछ डेजर्ट cold deserts कुछ इस टाइप के भी हो सकते हैं, राइट। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो सारे ही हॉट डेजर्ट्स सैंडी डेजर्ट्स नहीं होते, कुछ डेजर्ट्स रॉकी डेजर्ट्स भी होते हैं जिनका सरफेस जो है टोटली रॉक से कवर्ड होता है। जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हम बात करें तो ईरानियन डेजर्ट, ये टोटली रॉक से कवर्ड है, राइट। अब इसके बाद the rocky surfaces may be more than 2500 metres high at some places, मतलब यहाँ के रॉक्स भी काफ़ी ज़्यादा ऊंचे ऊंचे होते हैं। इसके बाद बात करें आ, हम सहारा डेजर्ट की, जो कि वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट है, अफ्रीका के नॉर्दर्न हिस्से में सिचुएटेड है। यहाँ पर बनी हुई केव पेंटिंग्स को देखकर हमें पता चलता है कि यहाँ पे एक ज़माने में crocodile, elephant, lion, giraffe, ostrich, sheep, cattle, goat जैसे एनिमल्स रहा करते थे। But change in climate has change it to a very hot and dry region. और यहाँ पर क्लाइमेट चेंज हुआ और इतना ज़्यादा चेंज हो गया कि ये वर्ल्ड का एक लार्जेस्ट डेजर्ट बन गया, right. Al Azizia in Sahara Desert south of Tripoli, Libya recorded highest temperature of 57.7 degree Celsius. मतलब इतनी ज़्यादा गर्मी, ओ my God. अब इसके बाद ऐसे ही क्लाइमेट की बात करें सहारा डेजर्ट की, तो सहारा एक हॉट डेजर्ट है। यहाँ पे दिन में स्कॉचिंग हॉट टेम्परेचर होता है, पार्च ड्राई होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी और सूखा हुआ यहाँ का क्लाइमेट होता है। इसके अलावा हम बात करें तो it has a short rainy season, जिसमें कि ना के बराबर बारिश होती है। The sky is cloudless and clear है। यहाँ पे समुद्र, यहाँ पे हम देखें तो आसमान में बादल तक दिखाई नहीं देते, बारिश कहाँ से होगी। Here the moisture evaporates later than it accumulates. इसका मतलब सहारा डेजर्ट की एक बात बहुत फेमस है कि अगर हम अपने घर में, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बताती हूँ, अगर हम एक ग्लास में पानी भर के उसे नीचे फेंकें तो क्या होगा, पानी ज़मीन पे गिर जाएगा, राइट। लेकिन सहारा में तो एक जादू हो जाएगा, ये पानी ज़मीन तक पहुंचेगा ही नहीं। इसका मतलब यहाँ की एयर इतनी ज़्यादा ड्राई है, इतनी ज़्यादा ड्राई है कि पानी जबकि ग्लास से ऊपर से नीचे गिरे उससे पहले ही हवा उसे एब्जॉर्ब कर लेती है और अपने साथ उड़ा के ले जाती है। मतलब कितना ज़्यादा ड्राई होगा ये area, right. Days are unbelievably hot, बहुत ज़्यादा गर्म दिन होते हैं। The temperature during the day may soar as high as 50 degrees, heating up the sand and bare rocks. 50 degree Celsius करीब यहाँ का टेम्परेचर होता है और रेत तो मानो तपती है, रॉक्स भी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं और जितनी भी हीट निकलती है वो बहुत ज़्यादा आसपास के एरियाज़ को हॉट कर देती है। नाइट्स में भी freezing cold with temperature nearing 0 degree Celsius. क्या? यस, नाइट्स यहाँ पे इतनी ही ठंडी होती हैं लाइक 0 डिग्री सेल्सियस। अब इसका लॉजिक समझते हैं। एक्चुअली क्या होता है, रेत गर्म भी बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है और ठंडी भी बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है। तो दिन में जब सन हमारे ओवरहेड होता है तो रेत इतनी ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाती है कि यहाँ का दिन में टेम्परेचर करीब 50 डिग्री सेल्सियस हो जाता है और रात में जब सन सेट हो जाता है तो रेत ठंडी हो जाती है और इतनी जल्दी ठंडी हो जाती है कि शाम होते होते, रात होते होते यहाँ का टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। मतलब रात में रजाई ओढ़ के सोना पड़ेगा और दिन में तो इतनी गर्मी होगी कि दिन में तो हम आग ही लगी रहेगी और रात में बर्फ़ ही जमी रहेगी। आई मीन्स ऐसा क्लाइमेट रहेगा वहाँ का, दिन में इतना ज़्यादा गर्म और रात में बहुत ज़्यादा ठंडा। अब बात करें यहाँ के फ्लोरा एंड फौना की। Vegetation in Sahara desert includes cactus, date palms and acacia. यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा वेजिटेशन तो होती नहीं है, बट फिर भी कहीं कहीं पे कैक्टस, डेट पाम और अकेसिया उगते हैं और ये भी सिर्फ कुछ ही एरियाज में उगते हैं जहाँ जहाँ पे ओएसिस होते हैं। अब ओएसिस क्या होते हैं? ओएसिस कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर कि रेत के बीच में थोड़ा सा पानी होता है और उसी के आजू-बाजू थोड़े बहुत जो है प्लांट्स ग्रो कर जाते हैं, राइट। इस पानी को ही हम ओएसिस कहते हैं। मतलब डेजर्ट में एक छोटा सा पॉन्ड, राइट, इसे हम ओएसिस कहते हैं और इसी के आजू बाजू सारे प्लांट्स ग्रो करते हैं। बहुत ज़्यादा प्लांट्स तो यहाँ ग्रो भी नहीं कर पाते हैं और यहाँ पर सिर्फ डेट पाम, अकेसिया, कैक्टस ऐसे ही कुछ प्लांट्स ग्रो कर पाते हैं। और ये green islands with date palm surrounding them, जैसे अभी हमने पिक्चर में देखा कि पानी के आजू बाजू ही ग्रीनरी होती है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स जैसे कि camels, hyena, jackal, foxes, scorpion और many varieties of snakes and lizards can be found, right. यहाँ पर बहुत सारे स्नेक्स, लीजर्ड्स भी पाए जा सकते हैं। अब डेजर्ट बिल्कुल एक ड्राई एरिया होता है जहाँ पे लंबे लंबे कहीं दूर दूर में ट्रीज, ड्राई ग्रासेस देखने को मिलते हैं। Scientist have actually found skeletons of fish in the desert. What have happened? मतलब यहाँ पर एक ज़माने में मछलियाँ भी थीं। मछलियों के लिए तो पानी ज़रूरी है, पानी तो मछली के बिना रह नहीं सकता, राइट? नहीं नहीं, मछली पानी के बिना नहीं रह सकती, राइट? ध्यान रहे, पानी मछली के बिना रह सकता है लेकिन मछली पानी के बिना नहीं रह सकती है। अब बात करेंगे यहाँ के कॉमन लोगों की, तो यहाँ के कॉमन लोग कैसे होते हैं। सहारा डेजर्ट के लोग जो हैं काफ़ी ज़्यादा हार्श क्लाइमेट में भी रह पाते हैं। अब यहाँ पे रहने वाले लोगों को हम बेडुइंस या टुआरेग्स कहते हैं। अब ये दोनों ही यहाँ की नोमैडिक ट्राइब्स हैं जो कि यहाँ पर आकर rearing livestock such as goat, sheep, camels and horses करती हैं। मतलब यहाँ के लोग टुआरेग्स जो होते हैं या बेडुइंस जो होते हैं, टुआरेग्स और बेडुइंस जो हैं एनिमल्स को रियर करने का काम करते हैं। मतलब कि जानवर जैसे कि कैमल्स को पालते हैं और उनका स्किन, उनका हाँ, स्किन है, उनका दूध है आदि को बेचते हैं और इसी से पैसे कमाते हैं, राइट। अब यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्मी होने की वजह से यहाँ पे इन्हें कोई बहुत ज़्यादा सब्जी, फल फ्रूट तो मिल नहीं पाता खाने के लिए, तो ये ऐसे एनिमल्स का दूध पीते हैं, उनकी हाइट्स मतलब कि स्किन खाते हैं और इसके बाद इसी लेदर का वो स्लिपर्स, बेल्ट्स और वाटर बॉटल्स बनाते हैं और हेयर से मैट्स बनाते हैं, कारपेट, क्लोथ्स, ब्लैंकेट ये सब बनाते हैं। They wear heavy robes as protection against dust storm and hot winds. ये लोग अपने हेड्स पे एक हेड गियर टाइप का पहनते हैं जो कि इन्हें एक्सट्रीम हीट और एक्सट्रीम uh, uh, मतलब वेदरिक कंडीशन से बचाने में हेल्प करता है, राइट। सभी ने अपने हेड पे एक हेड गियर मतलब कि पगड़ी टाइप की बांधी हुई होती है, राइट। डेजर्ट्स में सिर्फ सहारा डेजर्ट के नाइल वैली इन इजिप्ट या ओएसिस के आसपास ही कुछ कुछ पॉपुलेशन एक सेटल्ड लाइफ रह पा रह पाती है, अदरवाइज सभी लोग यहाँ पे हंटर गैदरर्स होते हैं। Since water is available, they grow date palms. Crops such as rice, wheat, barley, beans are also grown. जहाँ जहाँ पे पानी मिल जाता है। Egyptian cotton is famous along the world wide, is grown in Egypt. यहाँ का कॉटन वर्ल्ड वाइड फेमस होता है।
और यहाँ पर समय के साथ जब से ऑयल की डिस्कवरी हुई है, ये थ्रू आउट द वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा डिमांड में है। हमको लगता है कि पूरा इजिप्ट ही ऐसा होगा, तो हमारी सोच गलत है। इजिप्ट में भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, इजिप्ट भी एक बहुत डेवलप्ड कंट्री है। Algeria, Libya, Egypt constantly Sahara desert से कोप अप होकर एक अच्छी डेवलप्ड कंट्रीज बन रहे हैं। Other minerals of importance that are found in these areas include iron, phosphorus, manganese and uranium. The cultural landscape of uh, Sahara is undergoing change. Right? अब मैंने अभी अभी बताया कि यहाँ का कल्चर जो है धीरे धीरे चेंज होता जा रहा है। पहले हमें लगता था कि यहाँ पे सिर्फ टुआरेग्स रहते होंगे और वही ढीले ढीले गाउन्स पहन के रहते होंगे, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Gleaming glass cases, office building, tower over mosques and super highways crisscross and ancient camel paths. Trucks are replacing camels in salt trade. Tuaregs are seen acting as guide to foreign tourists. More and more nomadic herdsmen taking are taking to city life, finding jobs in oil and gas operation. अब पहले हमें लगता था कि टुआरेग्स जो हैं सभी एक सिंपल सी लाइफ जीते होंगे, सिर्फ कैमल को रेयर करते होंगे, बट अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सभी लोग जो हैं अपनी वो वाली नोमैडिक हर्ड्समैन की लाइफ को छोड़कर सिटी में आकर रह रहे हैं, जॉब्स ले रहे हैं ऑयल और गैस ऑपरेशंस में, और यहाँ पर भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, राइट, और बहुत सारे मॉस्क भी हैं। ऑफ कोर्स हम सभी डेजर्ट्स को कुछ ऐसे देखते हैं, कैमल्स, बड़े बड़े सैंड ड्यून्स, ये इजिप्ट की पिक्चर्स हैं जहाँ पे बहुत सारे पिरामिड्स हैं, लेकिन अदर साइड ऑफ इजिप्ट ऐसी भी है जहाँ पे बड़े बड़े मॉस्क्स हैं, बहुत ब्यूटीफुली कंस्ट्रक्टेड मॉस्क्स हैं, लोग बहुत सुंदर एक अच्छी सी सेटल्ड लाइफ जीते हैं। और इसके अलावा एक साइड इजिप्ट की ये भी है जहाँ पे कि सारी ही मॉडर्न बिल्डिंग, सारी मॉडर्न फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। तो इजिप्ट या ऐसी ही डेजर्ट कंट्रीज़ जो हैं वो सिर्फ ऐसी ही नहीं है। सहारा सिर्फ डेजर्ट मतलब ऐसा एरिया नहीं है जहाँ पे सिर्फ लोग कुछ कैमल्स के पास रहते हैं। एक साइड ऑफ डेजर्ट ये भी है, मतलब डेजर्ट्स इतने ज़्यादा डेवलप हो चुके हैं। ऑफ कोर्स कुछ लोग अभी भी ऐसे ही रहते हैं और ओएसिस के पास रहते हैं, लेकिन यहाँ पे भी लोग अब एक सेटल्ड लाइफ रहने लगे हैं। हॉट डेजर्ट्स के बाद हम बात करेंगे cold deserts की। cold deserts क्या होते हैं, और इसी के लिए हम केस स्टडीज़ लेंगे लेह लद्दाख के cold desert की, राइट। अब हम बात करें cold deserts की तो वर्ल्ड में बहुत से cold deserts हैं। जैसे बहुत से हॉट डेजर्ट्स हैं, बिल्कुल वैसे ही बहुत से cold deserts भी हैं।
इस chapter में हम लद्दाख की केस स्टडीज़ करने वाले हैं। लद्दाख शब्द का मतलब होता है, लद्दाख दो शब्दों से मिलकर बना है, ल और दाख। ल का मतलब होता है माउंटेन और दाख का मतलब होता है कंट्री। तो वो प्लेस या वो कंट्री जहाँ पे बहुत सारे माउंटेन्स हों उसे हम लद्दाख कहते हैं और सच में लद्दाख में बहुत सारे माउंटेन्स हैं। लद्दाख एक cold deserts है जो कि ग्रेट हिमालयाज़ में सिचुएटेड है। इसके ईस्टर्न साइड में जम्मू एंड कश्मीर है और काराकोरम रेंजेस इसके नॉर्थ में है और ज़ंस्कार माउंटेन्स इसके साउथ में है, राइट। बात करें इसके मैप की तो बिल्कुल ऐसा ही है। जम्मू एंड कश्मीर के ईस्ट में है और ज़ंस्कार वैली इसके साउथ में है और नॉर्थ में काराकोरम रेंजेस हैं, राइट। इसके बाद बात करें तो यहाँ से बहुत सारी नदियाँ निकलती हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट नदी है इंडस। इंडस जैसी बहुत सारी नदियाँ यहाँ से निकलती हैं और ये रिवर्स बहुत डीप वैलीज़ और गॉर्जेस बनाती हैं और जन और बहुत सारे ग्लेशियर्स यहाँ पर पाए जाते हैं लद्दाख में। फॉर एग्जांपल गंगरी ग्लेशियर। हमको पता है कि सारी मेजर नदियाँ, सभी नदियाँ जो हैं ग्लेशियर से निकलती हैं। The altitude of Ladakh, altitude का मतलब हाइट जो है वो करीब 3000 मीटर है करगिल में। करगिल हम सभी जानते हैं वॉर के लिए बहुत फेमस है। 1999 में करगिल की लड़ाई हुई थी। To eight hundred, eight thousand metres in Karakoram, मतलब करगिल से लेके काराकोरम रेंजेस तक 5000 मीटर्स तक की हाइट बढ़ सकती है। Due to its high altitude the climate is extremely cold and dry. अब यहाँ पे क्लाइमेट तो एक्सट्रीमली कोल्ड है ही और इसके अलावा ड्राई भी, क्योंकि ये एक माउंटेन, uh, क्योंकि ये माउंटेन्स जो हैं एक रेन शैडो एरिया में आते हैं, मतलब यहाँ पर बारिश बहुत कम होगी, right. The, uh, the air in the in this uh, altitude is so thin that the heat of the sun can be felt intensely. और यहाँ पर इतनी ज़्यादा पतली हवा होती है, हम जैसे जैसे ऊपर जाते जाते हैं एल्टीट्यूड बढ़ता जाता है तो एयर की थिकनेस कम होती जाती है और यहाँ पर जाते जाते इतनी ज़्यादा थिकनेस कम हो जाती है कि यहाँ पे सन का टेम्परेचर जो है, सन की हीट जो है वो बहुत ज़्यादा इंटेंसिवली फील की जा सकती है। The day temperature in summers are just above 0 degree and night well below 30 degrees, minus thirty degrees. दिन में तो यहाँ पे करीब 0 डिग्रीज टेम्परेचर होता है और रात में करीब माइनस थर्टी डिग्रीज टेम्परेचर हो सकता है। इसका मतलब दिन में भी बहुत ज़्यादा गर्मी है और रात में भी बहुत ज़्यादा गर्मी है, लेकिन फिर भी दिन में जो है सन की रेज बहुत ज़्यादा हॉट जो है heat of the sun felt की जा सकती है। इसके अलावा द्रास, ये वर्ल्ड की सबसे one of the coldest inhabited places है, ये भी इसी सेक्टर में लोकेटेड है। अब यहाँ पर इतनी ज़्यादा फ्रीजिंग कोल्ड विंटर्स होते हैं कि यहाँ पे टेम्परेचर करीब माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस के करीब हो सकता है। ज़ीरो डिग्रीज में तो पानी भी बर्फ़ बन जाता है और यहाँ पे करीब माइनस फोर्टी डिग्रीज टेम्परेचर हो सकता है।
लद्दाख का रीजन टोटली एक रेन शैडो एरिया में है, मतलब यहाँ पर बारिश होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। There is little rainfall as low as to, uh, as 10 centimetre every year, मतलब 10, uh, पूरे साल में सिर्फ 10 सेंटीमीटर के आसपास, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। हम रेन गॉज से नापते हैं रेनफॉल, बहुत ही ज़्यादा कम है। The area experiences freezing winds and burning hot summers, और यहाँ पर फ्रीजिंग विंड्स होते हैं ठंड के टाइम पे और बर्निंग हॉट सनलाइट, मतलब बहुत ज़्यादा सनलाइट को हम फील कर पाते हैं। हवा की वजह से हमारी जो हीट की फील करने की कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। प्लेन्स पे भी गर्मी होती है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हवा काफ़ी ज़्यादा होती है, अब यहाँ पे रेनफॉल तो काफ़ी ज़्यादा कम, मतलब कि 10 सेंटीमीटर्स के आसपास होती है, और यहाँ पे फ्रीजिंग विंड्स जो हैं वो इतने ज़्यादा तेज़ हवा और ठंडी हवा चलती है कि मतलब सोचो कि हमारा खून ही जम जाएगा। और बर्निंग हॉट सनलाइट, किसी भी जगह पे प्लेन्स में भी बहुत ज़्यादा, अ, गर्म हवाएँ चलती है, लेकिन यहाँ पर क्योंकि सनलाइट, अ, एयर का लेयर काफ़ी ज़्यादा मोटा होता है, इसलिए ये सूरज की गर्मी हम इतनी ज़्यादा फील नहीं कर पाते हैं। अब यहाँ पे सबसे बड़ी सरप्राइज़ की बात तो ये है कि अगर आप सूरज की गर्मी में बैठे हैं तो, तो आपको सन स्ट्रोक हो सकता है, और अगर आपकी बाकी बॉडी जो है, अ, मतलब शेड में है तो आपको फ्रॉस्ट बाइट और सन स्ट्रोक दोनों एक ही टाइम पे हो सकता है। इसका मतलब गर्मी तो गर्मी इतनी ज़्यादा कि सन स्ट्रोक हो सकता है, और सर्दी तो सर्दी इतनी ज़्यादा कि फ्रॉस्ट बाइट भी एक ही टाइम पे हो सकता है। This is something very very unusual, right. Ladakh is also known as Khapachin, which means snow land. सच में ये स्नो लैंड ही है, यहाँ पे हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ देखने को मिलती है। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ के फ्लोरा एंड फौना की, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लैटिट्यूड, सॉरी, एल्टीट्यूड हाई होने की वजह से बहुत ज़्यादा एर-, एरिडिटी है, मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है। Vegetation is sparse, there are scanty patches of grasses and shrubs for animals to graze. अब यहाँ पे एनिमल्स के खाने के लिए भी कुछ नहीं है, तो एनिमल्स भी बेचारे यहाँ पे नहीं रह पाते। अब समर्स के टाइम पे यहाँ पे कुछ कुछ फ्रूट्स जैसे कि एप्पल्स, एप्रिकॉट्स और वॉल्केनो, वॉलनट्स कुछ कुछ, अ, लगते हैं। और इसके अलावा बहुत सारी बर्ड्स यहाँ पर पाई जाती हैं लद्दाख में, जैसे रॉबिन है, रेड स्टार्ट है, टिबेटन स्नो कॉक है। ये सब यहाँ की सबसे ज़्यादा मतलब यूनिक बर्ड्स हैं। Some of these are migratory birds, मतलब ये माइग्रेट होकर दूसरी कंट्रीज़ से आती हैं इंडिया। और सम ऑफ these birds जो हैं वो माइग्रेटरी हैं, मतलब कि दूसरी कंट्रीज़ से आती हैं। The animals of Ladakh are wild goat, wild sheep, yak and special kind of dogs.
यहाँ पे गोट्स और याक्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। याक्स क्यों? क्योंकि याक्स की स्किन भगवान ने इतनी ज़्यादा मोटी बनाई है कि ये इतनी ज़्यादा टेम्परेचर को बेयर कर सकते हैं। The animals are reared to to provide milk. यहाँ पे एनिमल्स को रेयर किया जाता है ताकि वो मिल्क प्रोवाइड कर सकें, मीट और हाइड मतलब कि उनकी स्किन को खाया जाता है। Yak's milk is used to make cheese and butter और hair of the sheep and goat is used to make woollens. अब सारे ही जानवरों की स्किन को हम, शीप गोट हो गई, इनकी स्किन को हम, इनके हेयर्स को हम वुलन्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं क्योंकि इनकी स्किन बाय डिफ़ॉल्ट इतनी ज़्यादा थिक होती है कि ये बहुत ज़्यादा ठंड को सह पाते हैं, राइट। लद्दाख में बहुत सारे एनिमल्स पाए जाते हैं जैसे कि याक्स, गोट्स, और इसके अलावा ये बहुत बड़ा बड़ा लैंड है, खाली लैंड है जहाँ पे ज़ीरो वेजिटेशन पाई जाती है, राइट। वेजिटेशन के नाम पे यहाँ बहुत ही ज़्यादा कम चीज़ें देखने को मिलेंगी। बात करें लद्दाख की तो ये वर्ल्ड की one of the most beautiful places में से एक है। जम्मू एंड कश्मीर के पास है। यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं और सच में यहाँ के लोग जो हैं टूरिस्ट गाइड्स का काम करते हैं। अब यहाँ की लद्दाख की स्पेशलिटी की बात करें तो finest cricket bats are made from the wood of willow tree, right. इसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर लद्दाख के लोग जो हैं टिबेटन लोगों से कुछ कुछ रिजेंबल करते हैं जैसे, और लद्दाख के लोगों का कल्चर भी कुछ कुछ टिबेटन लोगों से मिलता जुलता होता है। इसके अलावा हमें यहाँ पे बहुत सारे मॉन्क्स देखने को मिल सकते हैं। अब यहाँ के लोग यहाँ तो सभी के सब मुस्लिम्स हैं या बुद्धिस्ट हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग बुद्धिस्ट हैं और इसलिए बहुत सारी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती हैं। यहाँ पर ट्रेडिशनल गोम्पास बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। Some famous monasteries are Hemis, Thiksey, Shey and Lamayuru. ये सब यहाँ की फेमस मोनेस्ट्रीज़ के नाम हैं। अब सवाल ये उठता है कि मोनेस्ट्रीज़ क्या होती हैं। मोनेस्ट्रीज़ में बुद्धिस्ट मॉन्क्स रहते हैं, ऐसे ही जैसे हम हमने आश्रम सुने हुए हैं वैसे ही आश्रम टाइप की प्लेसेस होती हैं बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए। यहाँ पे बहुत सारे बुद्धिस्ट मॉन्क्स देखने को मिल सकते हैं और यहाँ का कल्चर भी कहीं ना कहीं तिब्बत से इन्फ्लुएंस्ड है। इसके अलावा बात करें लोगों की एक्टिविटीज़ की तो यहाँ पे लोग समर में बार्ली, पोटैटो, पीस, बीन्स और टर्निप को कल्टिवेट करते हैं और क्लाइमेट यहाँ का winter months are so harsh that people themselves engage in festivities and ceremonies. यहाँ पे लोग जब विंटर्स होते हैं तो अपने आप को बहुत सारे फेस्टिवल्स और सेरेमनीज़ में इंगेज करके रखते हैं क्योंकि क्लाइमेट इतना ज़्यादा हार्श है, वैसे तो कुछ और कर नहीं पाएंगे। They work not only in the house and fields but also manage small business and shops. यहाँ के लोग सिर्फ फील्ड्स में ही काम नहीं करते लेकिन कुछ कुछ छोटी छोटी शॉप्स भी हैं इनकी। अब यहाँ का लद्दाख का कैपिटल है लेह, जो कि बहुत वेल कनेक्टेड है रोड और एयर से। लोग यहाँ पर एक बहुत फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है लेह लद्दाख। लोग यहाँ पर स्पेशली रोड ट्रिप्स के लिए जाते हैं और यहाँ पर एक अजीब सा ही मैग्नेटिक हिल है जहाँ पे हमने हमेशा सुना होगा अगर हम ढलान पे जाते हैं तो ढलान से नीचे उतरते वक्त हमको अपनी गाड़ी का इंजन बंद कर लें तो भी हम नीचे पहुँच जाते हैं यहाँ, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल उल्टा होता है। हम अगर अपनी गाड़ी का इंजन बंद कर दें तो हमारी गाड़ी सीधा सीधा हिल पे चढ़ने लगती है। ये मैग्नेटिक हिल का कमाल है। The national highway I A connects Leh to Kashmir valley through the Zojila pass. बहुत ही फेमस जगह है जोजिला पास, बहुत सुंदर जगह है और इसके अलावा भी इस एरिया में बहुत सारे पासेस देखने को मिल सकते हैं। अब बात करें यहाँ के लोगों की तो यहाँ के लोगों का मेजर काम टूरिज़्म हो सकता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग टूरिज़्म के लिए आते हैं, सिर्फ इंडिया से ही नहीं बल्कि अब्रॉड से भी आते हैं क्योंकि ये जगह है ही इतनी खूबसूरत। यहाँ पे लोग गोम्पास में जाते हैं, ट्रैकिंग के लिए जाते हैं, मिडोज़ में रहते हैं और ग्लेशियर्स को देखते हैं और यहाँ की सेरेमनीज़ और फेस्टिवल्स को देखते हैं। यस, यहाँ का कल्चर काफ़ी ज़्यादा रिच है लेकिन कहीं ना कहीं तिब्बत से इन्फ्लुएंस्ड है, जैसे कि लोगों की कलरफुल फेस्टिवल्स को मनाने की, जिसमें कि कपल्स को डांस करते हुए देखा जा सकता है और ब्यूटीफुल हेड गियर्स पहन के, ब्यूटीफुल ट्रेडिशनल अटायर पहन के देखा जा सकता है। लास्ट में बात करें तो यहाँ की लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा चेंजेस अंडरगो कर रही है just due to modernisation. But the people in Ladakh have over the centuries learned to live in balance and harmony with the nature. इतनी ज़्यादा हार्श कंडीशंस, डिफिकल्ट कंडीशंस के बाद भी ये लोग यहाँ पे सर्वाइव कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। Due to scarcity of resources like water and fuel, they are used with reverence and care. Nothing is discarded or wasted. यहाँ के लोगों की सबसे अच्छी बात है ये लोग कुछ भी वेस्ट नहीं करते क्योंकि इन्हें पता है रिसोर्सेज कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, राइट? बात करें Manali Leh highway crosses four passes, Rohtang La, Baralacha La, right, ऐसे करके चार पासेस को क्रॉस करता है। The highway opens only between July and September and तभी जब स्नो यहाँ से क्लियर होती है, मतलब सोचो हर जगह स्नो ही snow. It is a beautiful land, right? Ladakh is a beautiful land covered with you know very less vegetation, बहुत दूर दूर तक ओपन एरियाज और बहुत सारी सुंदर सुंदर लेक्स हमको देखने को मिल सकती हैं, राइट? इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी मोनेस्ट्रीज, मॉन्क्स भी हो सकते हैं। और ये एक cold डेजर्ट है, मतलब बर्फ़ ही बर्फ़ हर तरफ होगी इसमें। अनलाइक हमने जो दूसरा डेजर्ट देखा था हॉट डेजर्ट, जिसमें कि हर तरफ रेत ही रेत होती है। तो ये two different perspectives, two different types of desert हमने देखा। अब इस chapter में चिल्ड्रन इतना ही, इसके बाद हम इस chapter का एक क्विक रिकैप करेंगे।
तो चिल्ड्रन, इस chapter लाइफ इन डेजर्ट्स में हमने सबसे पहले डेजर्ट्स के बारे में पढ़ा। डेजर्ट्स क्या होते हैं? डेजर्ट्स एरिड एरियाज होते हैं जहाँ पे एक्सट्रीम टेम्परेचर होता है और स्कार्स वेजिटेशन होती है। एक्सट्रीम टेम्परेचर हाई भी एक्सट्रीमली हो सकता है और लो भी एक्सट्रीमली हो सकता है, लेकिन ये हमेशा ही ड्राई एरियाज रहेंगे। इसके अलावा हमने पढ़ा कि डेजर्ट की टफ कंडीशंस में भी कुछ लोगों ने इनमें कोप करके रहना सीख लिया है एक्सट्रीम हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस में। यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा हार्श वेदर को भी सह पाते हैं। यहाँ का weather as hot as fire in the day और एज कोल्ड एज आइस हो सकता है। और इसके अलावा यहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा कम होती है, स्कैंटी वेजिटेशन होती है और एक्सट्रीम टेम्परेचर्स होते हैं। इसके अलावा हमने पढ़ा कि जहाँ पे ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर्स होते हैं वो एरियाज हॉट डेजर्ट्स हो सकते हैं और जहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो होता है वो cold डेजर्ट हो सकता है। इसके अलावा लोग यहाँ पे हमेशा ही पानी के आसपास रहने की कोशिश करते हैं और हमने इसके पहले ये भी पढ़ा था कि ज़्यादा से ज़्यादा जो सेटलमेंट्स हैं हमने देखा है हमेशा पानी के आसपास ही होती हैं। इसके बाद बात करें डेजर्ट के टाइप्स की, तो वर्ल्ड में दो मेजर टाइप के डेजर्ट्स हो सकते हैं, cold deserts और हॉट डेजर्ट्स। हॉट डेजर्ट्स वो जो बहुत ज़्यादा गर्म हो, जैसे कि सहारा डेजर्ट हो गया, थार डेजर्ट हो गया, अरेबियन डेजर्ट हो गया, कालाहारी डेजर्ट हो गया, राइट। और cold deserts वो जो एक्सट्रीमली कोल्ड हो, जैसे कि पेटागोनियन डेजर्ट हो गया, आर्टिक डेजर्ट हो गया और एंटार्क्टिक डेजर्ट हो गया और इसके अलावा गोबी डेजर्ट हो गया, राइट। और कुछ डेजर्ट्स कोस्टल डेजर्ट्स हो जा हो सकते हैं जो कि कोस्टल एरियाज़ में लोकेटेड हैं, जैसे कि नमीब हो गया, एटाकामा हो गया। इसके अलावा हमने पढ़ा सहारा वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट, सबसे ओल्डेस्ट सबसे ओल्डेस्ट डेजर्ट भी है। इसके बाद हमने पढ़ा कि सहारा डेजर्ट जो है वर्ल्ड का एक बहुत ज़्यादा बड़ा एरिया कवर करता है, करीब 8.54 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स को कवर करता है, जबकि इंडिया का एरिया जो कि सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में 3.2 स्क्वायर किलोमीटर्स है। सहारा डेजर्ट बहुत ज़्यादा कंट्रीज़ जैसे कि चाड, अल्जीरिया, इजिप्ट, लीबिया, मली में फैला हुआ है। और डेजर्ट का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में जो पिक्चर आती कुछ ऐसी ऊँटों की हर जगह सैंड और हर जगह ऊँट विद ड्राई पैचेस, तो डेजर्ट ऐसे बिल्कुल भी नहीं होते हैं। डेजर्ट cold डेजर्ट भी हो सकते हैं, जिस जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। लेह लद्दाख के बारे में हमने पढ़ा, राइट। और इसके अलावा कुछ डेजर्ट्स रॉकी डेजर्ट्स भी हो सकते हैं जहाँ पर कि सिर्फ पत्थर ही पत्थर हर तरफ हों, जैसे कि ईरानियन डेजर्ट। इसके बाद हमने सहारा डेजर्ट की लोकेशन के बारे में बात की। ये अफ्रीका के नॉर्दर्न पार्ट में सिचुएटेड है और बहुत सारी कंट्रीज़ को कवर करता है और ये वर्ल्ड का सबसे ओल्डेस्ट, सबसे लार्जेस्ट और सबसे हॉटेस्ट डेजर्ट है, राइट। यहाँ का क्लाइमेट बहुत ही ज़्यादा स्कॉचिंग हॉट और पार्च ड्राई होता है। यहाँ पर रात में करीब ज़ीरो डिग्रीज़ के आसपास की ठंड हो सकती है और दिन में as hot as fifty degree Celsius.
और यहाँ पर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दिन में सैंड बहुत ज़्यादा जल्दी गर्म हो जाती है और शाम में और शाम को सैंड जो है बहुत ज़्यादा जल्दी ठंडी भी हो सकती है और दिन में बहुत जल्दी गर्म। इसके बाद हमने फ्लोरा एंड फौना के बारे में बात की तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा वेजिटेशन तो नहीं है, कैक्टस, ग्री, डेट पाम्स और अकेसिया ही कहीं कहीं पे पाए जाते हैं। इसके अलावा जहाँ जहाँ पे ओएसिस है उसके आसपास लोग रहने की कोशिश करते हैं। ओएसिस के आसपास ही हमें कुछ कुछ ट्रीज़ देखने को मिल सकते हैं या लोगों की सेटलमेंट्स देखने को मिल सकती हैं। यहाँ का अभी तक का सबसे हाईएस्ट रिकॉर्डेड टेम्परेचर है 57.7 डिग्री सेल्सियस, जो कि 1922 में रिकॉर्ड किया गया था। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स जैसे कि camels, hyenas, jackals, scorpion, foxes और स्नेक्स और लीजर्ड्स की बहुत सारी वैरायटीज़ पाई जाती हैं। बात करें यहाँ के लोगों की तो यहाँ के लोग जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा हार्श वेदरिक कंडीशंस में रहना, एडजस्ट करना सीख चुके हैं। ये यहाँ के लोगों को हम बेडुइंस या टुआरेग्स कहते हैं। ये लोग नोमैडिक ट्राइब्स होती हैं जो कि लाइव स्टॉक जैसे कि गोट, शीप, कैमल्स और हॉर्सेस को रेयर करते हैं और उनका मिल्क और उनकी स्किन को यूज़ करते हैं डिफरेंट आइटम्स बनाने के लिए। ये लोग हमेशा ही अपने सिर पे एक हेड गियर मतलब कि पगड़ी टाइप की चीज़ पहन के रखते हैं, जिससे कि इन्हें गर्म हवा से, एक्सट्रीम वेदरिक कंडीशन से प्रोटेक्शन मिलती है। फिर इसके बाद हमने पढ़ा कि यहाँ पर सहारा डेजर्ट में या नाइल वैली में अब धीरे धीरे कुछ लोग सेटल लाइफ जीने लगे हैं। यहाँ पर राइस, वीट, बार्ली और बीन्स जैसे क्रॉप्स जहाँ पे भी पानी अवेलेबल हो जाए ग्रो करने लगे हैं। इसके अलावा इजिप्शियन कॉटन जो कि वर्ल्ड फेमस है वो इजिप्ट में ग्रो किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे जब से जब से यहाँ पर ऑयल की डिस्कवरी हुई है, बहुत सारे लोग जो हैं ऑयल फैक्ट ऑयल की रिफाइनरीज में, गैस ऑपरेशंस में काम करना चाहते हैं। और यहाँ पर बहुत सारे मिनरल्स जैसे कि फॉस्फोरस, आयरन, मैग्नीज और यूरेनियम पाए जाते हैं। और यहाँ की लाइफ अब बहुत जल्दी ट्रांसफॉर्म हो रही है, मतलब अब it is no more that old kind of desert. अब यहाँ पर भी लोग ब्यूटीफुल बिल्डिंग्स में रहते हैं। ऑफ कोर्स डेजर्ट ऐसा भी हो सकता है, लेकिन ये ट्रांसफॉर्म होकर डेजर्ट ऐसा हो चुका है, राइट right? यहाँ पर हर तरह की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और बहुत सारी सुंदर सुंदर मॉस्क देखने को मिलेंगी सहारा डेजर्ट में। इसके बाद हमने पढ़ा था the cold desert Ladakh के बारे में। वैसे जैसे ये बहुत सारे हॉट डेजर्ट्स होते हैं, सेम वैसे ही बहुत सारे कोल्ड डेजर्ट्स भी हो सकते हैं। हमने उसके लद्दाख के बारे में डिटेल स्टडीज़ की थी। लद्दाख एक कोल्ड डेजर्ट है जो कि हिमालयाज़ में सिचुएटेड है, eastern side of Jammu and Kashmir, और इसके नॉर्थ में है काराकोरम रेंजेस और साउथ में है ज़ंस्कार माउंटेन्स। और यहाँ से सेवरल रिवर्स स्पेशली जो है इंडस रिवर फ्लो करती है। इसका कैपिटल है लेह, जो कि एक फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। ये एक बहुत ही ज़्यादा फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है और यहाँ पर बहुत सारे फेमस ग्लेशियर्स भी हैं।
वर्ल्ड की one of the coldest inhabited places Dras भी यहीं पर है और 99 की लड़ाई के लिए एक फेमस कारगिल जगह भी इस, इसी जगह पर है, राइट right? अब इसके बाद बात करें यहाँ पर एक्सट्रीम एल्टीट्यूड की वजह से यहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस तो बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम है और इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है और ड्राइनेस बहुत ज़्यादा रहती है। यहाँ पर बारिश बहुत कम होती है। यहाँ पर हवा इतनी ज़्यादा पतली होती है कि सन की जो गर्मी है वो उसको बहुत क्लोजली फील किया जाता है। समर्स में भी ज़ीरो डिग्री टेम्परेचर होता है और रात में करीब माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर हो सकता है। यहाँ पे रात में जो है ठंड में करीब करीब minus forty degree Celsius temperature हो सकता है विंटर्स में, जबकि समर्स में माइनस थर्टी तक होता है। इसके बाद हमने देखा था कि ये सारा ही एरिया रेन शैडो एरिया में है, इसलिए यहाँ पे बारिश as low as ten centimetre every year होती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा कम बारिश होती है, बहुत ज़्यादा ड्राई एरियाज़ में से ये है। और यहाँ पे हवा इतनी ज़्यादा पतली होती है कि यहाँ पर सन की गर्मी जो है हम बहुत ज़्यादा क्लोजली एक्सपीरियंस कर पाते हैं। और ऐसे ही एक एग्जाम्पल दिया गया है कि अगर हम हमारा बॉडी का आधा पार्ट सन में है तो हमें उस आधे पार्ट में जो पार्ट सन में है वहाँ पे सन स्ट्रोक हो सकता है और बाकी पार्ट ऑफ the body में फ्रॉस्ट बाइट हो सकती है, मतलब एक्सट्रीम क्लाइमेट होता है। यहाँ के फ्लोरा एंड फौना की बात करें तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एरिडिटी, ड्राइनेस की वजह से यहाँ पे वेजिटेशन कुछ बहुत ज़्यादा हो नहीं पाती है। यहाँ पर स्कैंटी पैचेस ऑफ ग्रासेस ही कहीं दूर दूर पे देखने को मिलते हैं, अदरवाइज़ वो भी नहीं। गर्मियों में ज़रूर यहाँ पर एप्पल्स और एप्रिकॉट्स, वॉलनट्स ग्रो करते हैं और यहाँ के लोग आ, बाकी बहुत ज़्यादा तो कुछ एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं कर पाते, लेकिन हाँ यहाँ पर एनिमल्स को रेयर करते हैं और एनिमल्स के मिल्क और मीट को खाया जाता है। इसके अलावा चीज़ और बटर बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। अब यहाँ पर टिबेटन स्नो कॉक, रैवन और बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स भी यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा शिप, याक, बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पे पाए जाते हैं। यहाँ के लोगों की बात करें तो यहाँ के लोग जनरली बहुत ज़्यादा जो हैं टिबेटन से, टिबेटन रेस से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हैं और इनका कल्चर भी तिब्बत से कुछ बहुत ज़्यादा मिलता जुलता है। इसके अलावा यहाँ पे हमें बहुत सारी मोनेस्ट्रीज देखने को मिलेंगी, बहुत सारे मॉन्क्स देखने को मिलेंगे, राइट। बहुत सारे एनिमल्स जैसे कि गोट्स, शीप्स, याक्स देखने को मिल सकते हैं। और ये एक बड़ा सा बैरन लैंड होता है जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम वेजिटेशन कहीं कहीं दूर दूर पे इक्का दुक्का पैचेस देखने को मिल सकते हैं। यहाँ के लोग मेजरली या तो मुस्लिम्स होते हैं या तो बुद्धिस्ट होते हैं और इसलिए यहाँ पे बहुत सारी बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज जिन्हें कि हम गोम्पास भी कहते हैं देखने को मिल सकती हैं। इसके अलावा गर्मियों में लोग यहाँ पे barley, potatoes, beans, turnip, peas cultivate करते हैं और यहाँ की वुमेन जो है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती हैं जस्ट लाइक अदर प्लेसेस। और यहाँ के लोग ठंड के मौसम में अपने आप को हार्श टाइम्स में बहुत ज़्यादा फेस्टिवल्स और सेरेमनीज़ में इंगेज करके रखते हैं। इसके अलावा यहाँ के लोग, सभी लोग जो हैं अपने घर का भी काम देखते हैं और छोटी छोटी फील्ड्स में भी काम करते हैं और बिजनेस और शॉप्स को भी ध्यान रखते हैं। यहाँ के लोग कुछ भी चीज़ें बिल्कुल वेस्ट नहीं करते हैं। लेह यहाँ का कैपिटल है और लेह एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है पूरे इंडिया में। जोजिला पास जैसे कि बहुत सारे लोग इन जगहों को देखने आते हैं दूर दूर से, सिर्फ इंडिया से ही नहीं बल्कि अक्रॉस the world से आते हैं। और लास्ट में हमने पढ़ा था टूरिज़्म यहाँ की एक मेजर एक्टिविटी है कि यहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा टूरिज़्म के लिए जाना पसंद करते हैं, और सिर्फ इंडिया से नहीं बल्कि अब्रॉड से भी। यहाँ पे बहुत सारे सुंदर सुंदर गोम्पास देखने को मिल सकते हैं, ग्लेशियर्स, मेडोज़, और यहाँ की सेरेमनीज़ और festivals are also very very attractive. यहाँ के लोग भी कंटिन्यूसली मॉडर्नाइजेशन को देख रहे हैं और over a period of time ये लोग भी धीरे धीरे मॉडर्न होते जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर इन्होंने over a period of time अपने आप को नेचर के साथ ढाल लिया है और इतनी ज़्यादा टफ वेदरिक कंडीशंस में भी रहना सीख लिया है। यहाँ के लोग स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज को अच्छी तरह से समझते हैं, इसलिए कोई भी चीज़ बिल्कुल भी वेस्ट या डिस्कार्ड नहीं करते हैं। इसके अलावा हमने पढ़ा था लद्दाख वर्ल्ड की one of the most beautiful places में से एक है और यहाँ पर लोग स्पेशली मैग्नेटिक हिल्स को देखने बहुत ज़्यादा जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे चिल्ड्रन, अब इस chapter की exercises की बात करें, what are the two types of deserts found in the world? तो वर्ल्ड में टू मेजर टाइप के डेजर्ट्स फाइंड किए जाते हैं। First is hot desert and second is cold desert, right? Hot desert and cold desert. Hot deserts कुछ ऐसे होते हैं जहाँ पे कि दूर दूर तक कोई वेजिटेशन देखने को नहीं मिलती, यहाँ पे नो रेनफॉल होती है और यहाँ पर जो है क्लाइमेट एक्सट्रीमली हॉट होता है। और cold deserts कुछ ऐसे होते हैं जहाँ पे टेम्परेचर एक्सट्रीमली कोल्ड होता है और यहाँ पर भी बारिश बिल्कुल नेग्लिजिबल होती है, right? Second question, in which continent is Sahara desert located? तो इसका आंसर है Africa. Sahara desert Africa northern हिस्से में लोकेटेड है, राइट? ये अफ्रीका, अफ्रीका का northern part Sahara desert Chad, Sudan, Niger, Mali, Algeria, Libya, Egypt जैसी बहुत सारी कंट्रीज को कवर करता है, right? Third question, what are the climatic condition of Ladakh desert? Ladakh desert जो है एक्सट्रीमली कोल्ड और ड्राई है ड्यू टू हाई एल्टीट्यूड, और यहाँ पर हवा इतनी ज़्यादा पतली है कि यहाँ पे सन की हीट बहुत ज़्यादा इंटेंसली फील की जा सकती है। यहाँ पे हम देखें तो ऑल अराउंड हमको स्नो ही स्नो देखने को मिल सकती है और कहीं कहीं पे दूर दूर पे थोड़े बहुत ग्रासेस देखने को मिल सकते हैं, ट्रीज तो बहुत ही कम देखने को मिलेंगे, लेकिन हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ देखने को मिलेगी। Next question, What mainly attracts tourist to Ladakh? Ladakh के ब्यूटीफुल कुछ सीनरीज हो गई, गोम्पाज हो गए, मिडोज हो गए, ग्लेशियर्स हो गए, और सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ के लोगों की सेरेमनीज लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं, राइट? तो लद्दाख में सबसे फेमस वहाँ की सीनिक ब्यूटी है, वहाँ के गोम्पाज हैं, मोनेस्ट्रीज हैं, वहाँ के बड़े बड़े सुंदर दूर दूर तक फैली सीनरीज हैं, वहाँ पे कुछ मॉन्क्स बहुत पाए जाते हैं वो, और यहाँ का कल्चर, ब्यूटीफुल कल्चर, राइट? तो लद्दाख की सबसे ब्यूटीफुल प्लेसेस, लद्दाख की मोनेस्ट्री, गोम्पास और यहाँ पे फेमस मॉन्क्स और यहाँ के कुछ culture, tradition, festivals. वाह। Next question, what type of clothes do the people of Sahara desert wear? Sahara desert के लोग कुछ ऐसे कपड़े पहनते हैं, अपने हेड पर हमेशा ही हेड गियर्स टाइप का पहनते हैं to protect themselves from heat, और ढीले ढीले लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं कुछ ऐसे, right? People of Sahara desert wear heavy robes as protection against dust storms and hot winds. Next question, name the trees grown in Ladakh. Ladakh में willows, poplars, apples, apricots और walnuts बहुत ज़्यादा grow करते हैं। Tick the correct answer. Sahara is located in which part of Africa? Eastern, northern या western? The answer is northern. Sahara is what type of desert? Cold, hot या mild? The answer is hot. The Ladakh desert is mainly inhabited by Christians and Muslims, Buddhist and Muslim, Christian and Buddhist. Buddhist and Muslims. Deserts are characterized by scanty vegetation, heavy precipitation, low evaporation. Scanty vegetation. Scanty का मतलब होता है बहुत कम vegetation. Hemis in Ladakh is famous for temple, church या monastery. The answer is monastery. Egypt is famous for growing wheat, maize या cotton. The answer is cotton, right? Next question, match the following. Oasis क्या होता है? Oasis is depressions with water. Bedouins क्या है? Bedouins जो है सहारा डेजर्ट की एक ट्राइब है। ऑयल क्या है? ऑयल कहाँ पे फाइंड किया जाता है? लीबिया में फाइंड किया जाता है। नेक्स्ट is Gangri. Gangri क्या है? It is a desert, it is a glacier. Lamayuru क्या है? एक मोनेस्ट्री है, right? Give reasons there is scanty vegetation in deserts. हाँ बिल्कुल सही बात है। The scanty vegetation is desert due to unfavourable climatic conditions. पहले तो यहाँ का जो है यहाँ पर फ्लोरा ग्रो ही नहीं कर पाता क्योंकि यहाँ का एक्सट्रीम हीट और एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर होता है और यहाँ पर रेनफॉल बिल्कुल नहीं होती, तो यहाँ पे फ्रूट्स वेजिटेबल्स कुछ भी ग्रो नहीं कर पाता है, राइट। यहाँ की वेजिटेशन बहुत स्कैंटी होती है क्योंकि यहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा लो होती है और दूसरा यहाँ का क्लाइमेट हमेशा ही एक्सट्रीम होता है, वो एक्सट्रीम हॉट हो चाहे कोल्ड हो। People in Sahara wear heavy robes. People in Sahara wear heavy robes as protection against dust storm and hot winds. Sahara is a hot desert, therefore dust storms and hot winds containing sand is common here. It also helps in protection from sun. लोग हमेशा ही अपने सिर पे हेडगियर पहन के चलते हैं ताकि वो हॉट विंड से बच सकें। Next question, map skills. On the outline map of Africa, mark the Sahara Desert and any four countries around it. On next question, on the outline map of India, mark Karakoram, Zanskar Range, Ladakh and Zojila Pass. तो ये रहा अफ्रीका का map, Chad, Egypt, Libya, Algeria, right. कोई भी चार कंट्रीज हमें मार्क करनी थी, आप कोई भी कर सकते हैं। Next is Zojila Pass. Zojila Pass कहाँ पर है? जोजिला पास है कुछ यहाँ पर, राइट। लद्दाख कहाँ पे है? ब्लू कलर से हाईलाइटेड है, हाईलाइटेड है। ज़ंस्कार रेंज रेड कलर से और काराकोरम रेंजेस येलो कलर से हाईलाइटेड हैं। और ये है इंडिया का map, right. Next, for fun activity, desert game. This is a classroom activity involving all the students. The teacher will create a list of desert creatures. The number of creatures should be same as the number of students in the class. The creatures can be picked up from the categories of mammals, birds, reptiles. Mammals can include camel, yak, fox, sheep, goat, antelope. Birds, raven, eagle, vulture, turkey, reptiles, snakes, lizards. Wow. Assign one desert creature to each student. Ask the student to write three characteristics of the creature on the plain sheet of paper. Students can use index card of size 10 centimeter into 15 centimeter. Questions such as in what type of desert is it is found, major adaptations used to man. These characteristics will be used as clues for guessing the name on the board. Make three columns: mammals, b-, uh, birds, reptiles. Paste the sheet on the, of the paper in the column under the particular category. The class can be divided into four groups. They will compare against each other in the desert game. Each group now takes turn in the guessing correct answer. Wow, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। हम सारे आंसर्स गेस करेंगे। Explain to the class that they have guessed what animal matches the characteristic listed on the paper. Suppose हम, अ, कुछ एनिमल्स के नाम लिखेंगे जो कि डेजर्ट्स में पाए जाते हैं और उनकी तीन तीन कैरेक्टरिस्टिक लिखेंगे और देखते हैं हमारे फ्रेंड्स इसको गेस कर पाएंगे कि नहीं। ज़रूर इसे हम करेंगे क्लास में। Animals, hot desert has a double set of eyelashes to keep away the sand. The height Is used for making water bodies. ये कौन सा एनिमल हो सकता है? ये तो पक्का कैमल ही हो सकता है। The correct answer is camel. Within the group, there will be a student who has prepared card. The student should not answer. 10 points are awarded for the correct answer. The game will enable students to understand the desert. You can play the same game by taking different uh, types of fruits, flora, clothes the people wear. अब इस गेम में हम क्या करने वाले हैं, हम सारी क्लास को आ, कुछ एक एनिमल के बारे में बताने वाले हैं, नाम देने वाले हैं और हम उसके बारे में तीन तीन क्लूज़ लिख के लाएंगे और हम अपने फ्रेंड्स को बोलेंगे इसको गेस करो। सपोज कैमल के बारे में मैंने लिख के बताया, एनिमल ऑफ हॉट डेजर्ट, इसकी डबल आई लैशेज होती हैं और इसकी हाइट वाटर वाटर बॉटल्स बनाने के लिए यूज़ होती हैं। ऐसे ही स्नेक्स के बना सकते हो, लीजर्ड से बना सकते हो या ट्रीज से बना सकते हो कि यहाँ पर एक ट्री पाया जाता है, वो बहुत कम वाटर में सर्वाइव कर पाता है, उसकी रूट्स बहुत ज़्यादा डीप चली जाती हैं और उसकी लीव्स जो हैं वैक्सी और थॉर्नी होती हैं। तो बताओ कौन सा प्लांट है? Yes, it is cactus, you guessed it right. तो ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग क्विज हम क्लास में करते रहेंगे। Thank you so much. Next chapters में भी हमारे साथ बने रहे। Thank you so much children.